जय हिंद, जय भारत साथियों। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे ssc gd के बारे में कि आप किन बुक्स को पढ़ के, और इसके लिए मैं गाइडेंस प्रोग्राम स्टार्ट कर रहा हूं आप लोगों का लिए। बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो हाई स्कूल पास के बाद ही तुरंत नौकरी चाहते हैं, क्योंकि उनका मतलब कुछ पर्सनल कारण भी रहते हैं। जैसे मान लीजिए उनको लगता है कि कहीं उनका गर्लफ्रेंड का शादी बहुत जल्दी ना हो जाए, जैसे ही मान लीजिए 18 होने पे, तो चाहते हैं कि बिल्कुल ही ऐसा ना हो और ssc gd की हर साल भर्ती आती रहती है और नौकरी तुरंत मिल जाए और अपना मनचाहा जो है आ, मतलब शादी कर सकें, ठीक है। और बहुत लोगों का ये रहता है कि चलिए बाद में भी नौकरी मिलेगी तो बाद में भी कर लेंगे या किसी से भी कर लेंगे, ठीक है। लेकिन जो मतलब कई लोगों का ऐसा रहता है कि हमको नौकरी तुरंत चाहिए, 10वीं पास के बाद ही चाहिए, तो उनके लिए बहुत ही शानदार भर्ती होता है, मैं जहाँ तक कहूँगा, ठीक है। तो मैं अब बताऊंगा कि क्या-क्या किताबें पढ़नी चाहिए आपको, तो उन चार बुक्स का नाम बताऊंगा। सबसे पहले आप सिलेबस जान लीजिए। यहाँ पे आपके 80 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 80 क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन आपका हिंदी या इंग्लिश करना रहता है, हिंदी या इंग्लिश में से एक आपको सेलेक्ट करना रहता है। 20 क्वेश्चन आपका मैथ, 20 क्वेश्चन आपके रीजनिंग से और 20 क्वेश्चन आपका जीके से, ठीक है। तो यहाँ पे जो स्कोरिंग सब्जेक्ट हो जाता है, यानी जिस सब्जेक्ट में आप सबसे ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं, सबसे ज़्यादा यही रहते हैं तीन। यहाँ पे सबसे ज़्यादा स्कोर करने की आपकी संभावना रहती है। जीके में थोड़ा स्कोर करने का संभावना कम हो जाता है, लेकिन मैथ, रीजनिंग, हिंदी अच्छा स्कोर करने का। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आप हिंदी के लिए क्या पैटर्न फॉलो करें। सबसे पहले मैं यही कहूँगा, हिंदी के लिए आपको मैं बताऊंगा कि प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन कहाँ से ज़्यादा पूछे गए हैं। यानी देखिए, प्रीवियस ईयर के मेरे पास प्रैक्टिस सेट जो है, प्रीवियस ईयर के कम से कम ये मेरे पास दो किताब है, एक में 76 प्रैक्टिस सेट है और इसमें 70 प्रैक्टिस सेट है। तो 76 और आप 70 जोड़ेंगे 146 हो जाएगा, जो कि सफिशियंट हो जाता है, काफ़ी सफिशियंट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ से मैं आपको हिंदी का पूरा मतलब डाटा देख के बताऊंगा, क्वेश्चंस बता दूंगा कि कहाँ से प्रश्न ज़्यादा पूछा जाता है। तो हिंदी का कौन-कौन सा टॉपिक आपको कवर करना चाहिए। सबसे मेन होता है आप टॉपिक और उसको अच्छे से कवर करिए, हिंदी में स्कोर अच्छा खासा आ जाता है। इसी तरह हम मैथ की बात करें तो मैथ के लिए आपको बुक लेना चाहिए, जहां तक मैं कहूँगा, ठीक है, एस डी यादव का बुक। क्या एस डी यादव का बुक? क्योंकि इसका सॉल्यूशन मैं अधिकतर अपने यूट्यूब चैनल पर कराता रहता हूं, तो आपको कोई कोर्स लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस उन वीडियोस को क्या करिएगा, रिकॉर्डेड वीडियोस रहते हैं, आप स्पीड करके भी देख सकते हैं, जैसे चाहे रात में, दिन में, सुबह में, शाम में, दोपहरिया में, जब भी मन करे देख सकते हैं, ठीक है। और इनको करने के बाद, एस डी यादव को करने के बाद जो है आपको प्रीवियस ईयर, क्या प्रीवियस ईयर जो है PDF बहुत मिलते रहते हैं।
बढ़िया से प्रीवियस ईयर करिए, आपको पता चलेगा कि आपकी पढ़ाई का लेवल क्या है, आप स्कोर अच्छा कर पा रहे हैं कि नहीं मैथ में, ठीक है। तो मैथ के लिए कौन सा बुक मैं कहूँगा, मैथ के लिए आपको बुक मैं सजेस्ट करूंगा एस डी यादव और एस डी यादव का बुक और आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, क्या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। इसी तरह रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग बहुत हाई लेवल का नहीं आता है, तो केपी सिंह के बुक में जो है टाइप वाइज रीजनिंग के क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है, टाइप वाइज रीजनिंग के क्वेश्चन दिए गए हैं, तो केपी सिंह और प्लस आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यानी पिछले वर्ष के प्रश्न, क्या पिछले वर्ष के प्रश्न। जीके की बात करें तो जीके जो है मैं आप लोगों के लिए प्रोवाइड कर रहा हूं अपने Telegram Group में, बच, आ, मैं हाईलाइट करता हूं। देखो मैं आपको बता दूं, मैं खुद हाईलाइट करता हूं, फोटो खींच के भेजता हूं और जिनकी राइटिंग अच्छी है वो बच्चे नोट्स बनाते हैं। और ये सभी PDF जो जीके का रहेगा आपको हमारे Telegram Group में मिलता रहेगा, आप उनको पढ़िए। और फिर मैं आपको बताऊं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखिए कि कितने क्वेश्चन यहाँ से फंस रहे हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपके लिए बेनिफिट होगी। तो जीके के लिए आप हमारा Telegram Group फॉलो करिए, आपको ये बुक लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, मैं वहाँ पे आपको नोट्स प्रोवाइड करा रहा हूँ, ठीक है। लेकिन प्रयास करिएगा कि मैथ और रीजनिंग का बुक ले लीजिएगा, क्या मैथ और रीजनिंग का। और हिंदी के लिए पहले मैं प्रीवियस ईयर का एनालिसिस कर लूं कि किस टॉपिक से प्रश्न ज़्यादा पूछे गए हैं, फिर किताब आपको मैं बता दूंगा। जहां तक मैं बताऊं, किताब अगर आप लेना भी चाहें तो मैं किताब इसका भी बता देता हूं, ठीक है। सामान्य हिंदी करके एक बुक आएगी यूनिवर्सल पब्लिकेशन का, राजपाल सिंह का। लेकिन अब मुझे देखना होगा कि प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन कहाँ से पूछे गए हैं। तो किशन से मैं टारगेट बनवा रहा हूँ, किशन का एक सौ छप्पन नंबर आया है इस बार, ठीक है। मैंने किशन को बोल दिया है कि किशन तुम्हारा ये जिम्मेदारी रहेगा कि डेली का टारगेट तुम मुझे बना के दोगे और मैं यूट्यूब के माध्यम से बच्चों को बताऊंगा। तो मैंने उनको किशन को बोल दिया है, किशन आप पाँच महीने का प्रोग्राम बनाइए कि कैसे ssc gd में मतलब सही तरीके से पढ़ के अच्छा स्कोर किया जा सकता है, प्रीवियस ईयर हर एक चीज़ को मिक्स करते हुए। और आप मुझे डेली टारगेट दीजिए, फिर मैं बच्चों को टारगेट देने का काम करूंगा अपने यूट्यूब के माध्यम से। क्वेश्चंस मैं नहीं प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो करा दूंगा, लेकिन टारगेट जो है आपको पूरा करना होगा। जैसे मैं चैप्टर दे दूंगा, आपको चैप्टर पढ़ना होगा। ये किताबें आप खरीद लीजिएगा, कोर्स के ज़्यादा भरोसे मत बैठिएगा, मैं यही कहूँगा। आप जितना ज़्यादा पढ़ेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट होगा। ज़्यादा का मतलब घंटे से नहीं होता है, क्वालिटी से होता है, ठीक है। एक बच्चा एक घंटे में दस क्वेश्चन कर रहा है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे और आप एक घंटे में चालीस क्वेश्चन कर रहे हो, तो ज़्यादा चालीस वाला हुआ, न कि बारह घंटा कोई पढ़ा और डेढ़ सौ क्वेश्चन किया और आपने छः घंटा पढ़ा दो सौ चालीस क्वेश्चन किया, तो छः घंटे वाला जो है बाजी मारेगा। जब चाहे आप दम लगा लीजिएगा, मेरे से शर्त लगा लीजिएगा, जो बच्चा स्पीड में रहेगा वही आपका सक्सेस होगा।
ठीक है। वो कहानी मत याद रखिएगा कि वो कहानी कछुआ की चाल वाला तब सही होगा। वो देखिए उस कहानी का पैटर्न मैं मतलब बता देता हूँ क्या है। जैसे खरगोश वाला कछुआ वाला जो कहानी है, तो खरगोश और कछुआ वाला कहानी दो मायने में लीजिएगा। एक बच्चा है डेली जो है मतलब स्पीड के साथ छः घंटा पढ़ता है, पर घंटे चालीस क्वेश्चन यानी दो सौ चालीस क्वेश्चन। एक घंटा डेली मतलब एक बच्चा डेली जो है बारह घंटा पढ़ता है और हर घंटे में पंद्रह क्वेश्चन, वो एक सौ अस्सी क्वेश्चन ही करेगा। ये यहाँ पे आपका कछुआ और खरगोश वाला। लेकिन कछुआ और खरगोश से एक चीज और सीखना है। कछुआ कहता है कि लगातार चलते रहो। आप 240 कर रहे हो ना, 12 घंटे आप लगातार नहीं पढ़ सकते हो 6-7 महीने, जहां तक मेरा अनुभव है। 12 घंटा आप पढ़ने वाले रहते तो ssc gd का तैयारी नहीं करना पड़ता मेरे दोस्त, ये सबको पता है। अगर आप 12 घंटा पढ़ने वाले रहते तो आप कहीं नीट, आईआईटी मतलब एक अच्छे रेपुटेड एग्जाम का तैयारी कर रहे होते, ठीक है। ssc gd का जहां तक मुझे लगता है, ये मैं अपने ऊपर भी अप्लाई करूंगा। मैंने ssc gd Join किया था तो मैं 12 घंटा पढ़ने वाले बच्चों में से नहीं था, मैं 6 घंटा वाले बच्चों में से भी नहीं था, मैं बस एग्जाम के टाइम पढ़ने वाले बच्चों में से था। बस पास होने के लिए मैं पढ़ता था। और एग्जाम में मेरा हाई स्कूल में आपको भी पता है, मैंने कई बार बताया है, अड़तालीस परसेंट स्कोर है 2005 में, और इंटर में पचास दशमलव छः परसेंट है दो हज़ार सात में। फिर सात साल में मैंने ग्रेजुएशन में लगा दिए, अड़सठ परसेंट है मेरे ग्रेजुएशन में 2014 में, ठीक है। तो यही मेरा बायोडाटा है। दो हज़ार बारह, दो हज़ार तेरह से इक्कीस तक मैंने सी I S F में जॉब किया। अभी जो है आपका UP SI में जॉब कर रहा हूँ। UP SI में जो है मेरा अच्छा खासा स्कोर रहा, 400 में 335 स्कोर किया, और बीच में भी कई एग्जाम तो हवा में निकालते रहे, ठीक है। जब मुझे पास होने की ज़रूरत थी मैं पास होता हूँ, बस एक बार जो है UPSI 2017 में ना पास हो सका, वो भी ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से। तो मैं आपको जैसे बताऊंगा गाइडेंस पूरा दम लगा दूंगा कि आपका सिलेक्शन हो। बस आपको क्या करना होगा, उन नियमों को फॉलो करना होगा। तो अगर आपको लगता है कि आपको जल्दी नौकरी चाहिए, जो मैंने आपको पहले कारण बताए, कहीं ऐसा ना हो कि मतलब आप अपना, आप अपना प्यार से ना शादी कर पाएँ, आप किसी और के प्यार से शादी करें, तो आपको पढ़ना होगा, मेहनत करना होगा, ठीक है। तो यही मैं बस कहूँगा, वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, बहुत सीरियस नहीं होइएगा, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।